अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप जानते ही हैं कि हम डेल्टन के 2013 के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिकल को डिस्कस कर रहे हैं जिसका नाम है Engaging Children in Close Reading, Multimodal Commentaries and Illustration Remix. और आज हम इसके अंदर क्या पढ़ने जा रहे हैं? हम ये पढ़ने जा रहे हैं कि जब हम कोई कहानी पढ़ते हैं तो उस कहानी के अंदर जो एक्सप्रेशन मौजूद होता है उसे आप कैसे बयान करते हैं और आप अपनी एक्सप्रेशन को किस तरीके से आ, कहानी के बारे में आ, बयान कर सकते हैं, दिखा सकते हैं, बता सकते हैं। और अगर हम इसमें टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करें तो क्या होगा? जो हमारा Multimodal Expression है बुनियादी तौर पे वो Hypertext Method से एक्सप्रेस हो सकता है। कैसे हो सकता है इसको हम देखते हैं कि हमें डेल्टन ने क्या बताया है। आ, जब हम आ, कोई भी मीडिया इस्तेमाल कर रहे होते हैं, स्पेशली जब हम कोई गैजेट इस्तेमाल कर रहे होते हैं कंप्यूटर का, जैसे कि हमारे पास इस आर्टिकल के अंदर पीपीटी की स्लाइड्स या पावर पॉइंट मौजूद है, तो हमारे पास एक से ज़्यादा ऑप्शंस मौजूद होती हैं। ना सिर्फ हम जो है स्पीच बबल बना सकते हैं और उसके अंदर अपने एक्सप्रेशन लिख सकते हैं, बल्कि थॉट बबल बना सकते हैं, उसमें भी एक्सप्रेशन लिख सकते हैं। उसके अलावा हाइपर लिंक्ड कमेंट्री भी कर सकते हैं। उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट ऑप्शंस आती हैं वो ये आती हैं कि हम ऑडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। और जिस वक्त हम हाइपर टेक्स्ट कमेंट्रीज बनाते हैं, बुनियादी तौर पे ना सिर्फ आप दूसरों के कमेंट और पढ़ रहे होते हैं और दूसरों के थॉट बलून्स पढ़ रहे होते हैं, बल्कि दूसरे आपके भी थॉट बलून्स पढ़ रहे होते हैं। आपके एक्सप्रेशन, आपके आइडियाज़, आपके कमेंट्स भी दूसरे उसके गो थ्रू हो रहे होते हैं। आ, मिसाल के तौर पे जब भी हम किसी करेक्टर के बारे में आ, बताना चाहते हैं कि वो क्या बोल रहा था या उसके बोलने का मकसद क्या था, तो हम ना सिर्फ बैलून्स और बबल्स के थ्रू बताते हैं कि वो क्या मकसद बताना चाह रहा है या आपका क्या ख्याल है उसके कमेंट्स और डायलॉग्स के बारे में, बल्कि उसमें आप अपनी ऑडियो रिकॉर्डिंग भी शामिल कर सकते हैं एज अ कमेंट। सो आपको टाइप करने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी वॉइस भी इसके अंदर ऐड ऑन कर सकते हैं। जब कभी भी स्टूडेंट ऑडियो रिकॉर्डिंग करते हैं इन हाइपर टेक्स्ट में और हाइपर लिंक्स के अंदर और अपने कमेंट्स देते हैं, तो बुनियादी तौर पे ऑडियो रिकॉर्डिंग जो है वो ज़्यादा जेन्युइन एक्सप्रेशन होती है आपके रिटन एक्सप्रेशन की निस्बत। उसमें ना सिर्फ आपकी आवाज़ शामिल होती है, आपकी आवाज़ का उतार चढ़ाव भी शामिल होता है और आपकी आवाज़ का ड्रामा भी उसके अंदर क्रिएट हो रहा होता है। तो डिपेंड करता है स्टूडेंट्स के अपने ऊपर कि उन्होंने कितनी अच्छी तरीके से कहानी पढ़ी है, कहानी कितनी इंटरेस्टिंग है, कॉम्प्लेक्स है और कहानी को आ, उसके अंदर से उन्होंने कौन सी इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन निकाले हैं या फाइंड आउट कर ली हैं। पावर पॉइंट के अंदर आपका वॉइस रिकॉर्डर, जो बेसिक वॉइस रिकॉर्डर है वो अवेलेबल होता है। अगर आपको लगता है कि आपका वॉइस रिकॉर्डर में आपकी आवाज़ अच्छी नहीं आ रही तो आप माइक्रोफोन्स वगैरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि आपकी आवाज़ की क्वालिटी अच्छी आ जाए। उसके अलावा आप ना सिर्फ अपने कमेंट्स में अपनी आवाज़ शामिल कर सकते हैं, आप मल्टीपल इमेजेस भी शामिल कर सकते हैं। स्टूडेंट खुद भी ढूंढ के ला सकते हैं ग्राफिक्स को, गूगल से पिक्चर्स को और डिफरेंट एक्सप्रेशंस को और साउंड इफेक्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो क्लिप्स जो हैं।
उनको ऐड ऑन कर सकते हैं जिससे उनका पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो क्लैरिटी के साथ बाकी लोग सुन सकें। अब इस हाइपर टेक्स्ट कम्युनिटी में होगा क्या कि तमाम स्टूडेंट एक दूसरे का काम देखेंगे और उनकी एफर्ट देखेंगे, उनकी स्किल्स देखेंगे और उनका नॉलेज देखेंगे कि वो किस लेवल पर जाके किसी भी कहानी को पढ़ते हैं, उस कहानी को किस तरीके से एक्सफोलिएट कर सकते हैं और उसमें से क्या इंटरेस्टिंग चीज़ें निकाल सकते हैं। जब भी आप हाइपरलिंक कमेंट्रीज और इलस्ट्रेशन बना रहे होते हैं तो हमारे पास दो इंपॉर्टेंट चीज़ें आती हैं। हम एज अ टीचर स्टूडेंट्स के इंटरेस्ट को प्रोवोक करने के लिए और उन्हें थोड़ी सी एजेंसी देने के लिए, एजेंसी का मतलब होता है इख्तियार देना कि जिसमें वो अपनी मर्ज़ी से कुछ ना कुछ काम कर सकें। दो काम कर सकते हैं। पहला काम ये कर सकते हैं कि आप कोई भी टेक्स्ट चूज़ कर लें, पूरा टेक्स्ट चूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, उसमें से कोई डायलॉग हो सकता है, कोई इंपॉर्टेंट कोटेशन हो सकती है, कोई इंपॉर्टेंट सीन हो सकता है और उसके ऊपर आप हाइपर लिंक डेवलप करें ताकि स्टूडेंट वहाँ जाके उसके ऊपर कमेंट करें। आज डेफिनेटली वो टेक्स्ट या वो डायलॉग ऐसा होना चाहिए जो बहुत इंटरेस्टिंग हो और स्टूडेंट उसमें ऐड ऑन कर सकें। The second option is this कि आप इसके साथ साथ जो इंटरेस्टिंग किस्म की इलस्ट्रेशन जो आपने इंसर्ट की हैं, आप उन इलस्ट्रेशंस के साथ भी अपना हाइपर लिंक जो है उसको डेवलप करें और डेवलप करके स्टूडेंट को चांस दें कि वो उसके ऊपर भी कमेंट कर सकें और अपने एक्सप्रेशन दे सकें। आ, ये तमाम काम करने के लिए डेफिनेटली स्टूडेंट को टेक्स्ट एक से दो, दो से तीन या तीन से चार दफ़ा ज़रूर पढ़ना पड़ता है। पहला टेक्स्ट तो डेफिनेटली आप एज अ टीचर उनके साथ पढ़ेंगे, दूसरा टेक्स्ट आप उनके साथ दोबारा पढ़ेंगे डिफरेंट तरीके से ताकि वो वो समझ सकें जो पहली दफ़ा रीडिंग में नहीं समझ पाए या वो आइडेंटिफाई कर सकें जो फर्स्ट रीडिंग में आ, उस कहानी के अंदर आइडेंटिफाई नहीं कर सके। सो, ताकि स्टूडेंट को पता चल सके कि ऑथर कहना क्या चाह रहा है और वो ये क्यों कह रहा है। उसके बाद फिर डेफिनेटली वो हाइपरलिंक कमेंट्रीज को इस्तेमाल करते हैं, उसमें पिक्चर रीमिक्स करते हैं और वो अपनी जो भी मीनिंग और एक्सप्रेशन है आ, उसे कन्वे करते हैं उन डायलॉग्स के बारे में। टीचर्स अगर उन हाइपरलिंक्स के साथ अपने सवाल भी इंसर्ट कर दें तो बच्चों को एक फ्रेमवर्क मिल जाता है, एक रोड मैप मिल जाता है कि हमने किस डायरेक्शन में सोचना है और कैसे कमेंट्स करने हैं। तो ये तमाम चीज़ें मिलकर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्म की लैंग्वेज एक्टिविटी बन सकती हैं।